हमारे पास अब गुणा के किसी भी सवाल को हल करने के सामान्य सूत्र हैं। इस वीडियो में हम बहुत से उदाहरण करने वाले हैं। आइए शुरू करें। पीले रंग से शुरू करते हैं। बत्तीस गुणा अठारह, बत्तीस गुणा अठारह, आठ गुणा दो है सोलह। तो जगह की कमी हो सकती है, इसलिए इसे मन ही मन करते हैं। तो आठ गुणा दो है सोलह, एक यहाँ ऊपर रखते हैं। आठ गुणा तीन है चौबीस, चौबीस जमा एक हुए पच्चीस। इस तरह आठ गुणा बत्तीस हुए दो सौ छप्पन। अब इस एक का जो असल में दस है, बत्तीस से गुणा करते हैं। एक गुणा दो, हमें यहाँ चौकस रहना है। एक गुणा दो है दो, दो यहाँ नीचे रखते हैं। याद रखें ये दस है, इसलिए हम वहाँ एक शून्य लगाते हैं। इसी तरह दस गुणा दो है बीस, या कहेंगे एक गुणा दो है दो, लेकिन आप इसे दहाई के स्थान पर रखते हैं तो ये बीस होगा। इस तरह दस गुणा दो है बीस, ये सही है। फिर एक गुणा तीन, जो पहले किया है उसे हटा दें। एक गुणा तीन है तीन, जोड़ने के लिए कुछ नहीं है इसलिए तीन। इस तरह दस गुणा बत्तीस हुए तीन सौ बीस। यह एक यहाँ पर दस है, दस जमा आठ है अठारह। अब हम दोनों संख्याएँ जोड़ते हैं। छह जमा शून्य है छह, पाँच जमा दो है सात, दो जमा तीन है पाँच। आगे बढ़ते हैं। निन्यानवे को अट्ठासी से गुणा करते हैं। आठ गुणा नौ हुए बहत्तर, सात को वहाँ रखते हैं। दोबारा आठ गुणा नौ है बहत्तर, लेकिन अब इसमें सात जोड़ना है। इस तरह बहत्तर जमा सात हुए उनासी। बिल्कुल सही, इसका काम हो गया। इसे मिटा देते हैं ताकि अगले चरण में हम चकराएँ नहीं। अगले चरण में हम इस आठ का निन्यानवे से गुणा करते हैं, लेकिन ये आठ नहीं अस्सी है, इसलिए वहाँ एक शून्य लगाते हैं। निन्यानवे को अट्ठासी से गुणा करते हैं। आठ गुणा नौ है बहत्तर, सात को वहाँ रखते हैं। फिर आठ गुणा नौ है बहत्तर जमा सात हुए उनासी, दो जमा शून्य है दो, नौ जमा दो है ग्यारह, एक हासिल ले गए, एक जमा सात है आठ, आठ जमा नौ हुए सत्रह, एक हासिल ले गए, एक जमा सात होंगे आठ, आठ हजार सात सौ बारह। ये काफी नहीं है। ठीक है, तिरपन गुणा अठहत्तर।
मेरा ख्याल है पहले आठ को तिरपन से गुणा करें। इस तरह आठ गुणा तीन हुए चौबीस, दो ऊपर रखें, आठ गुणा पाँच है चालीस, चालीस जमा दो हुए बयालीस बयालीस। अब इस सात का गुणा करेंगे। ये सात असल में सत्तर है, इसलिए हम यहाँ शून्य लगाना याद रखते हैं। सात गुणा तीन, इसे हटा देते हैं, हम चकराना नहीं चाहते। सात गुणा तीन है इक्कीस, एक को यहाँ रखें और दो को ऊपर रखें। सात गुणा पाँच है पैंतीस, जमा दो हुए सैंतीस। अब हम जोड़ने के लिए तैयार हैं। चार जमा शून्य है चार, दो जमा एक है तीन, चार जमा सात है ग्यारह, एक हासिल ले गए, एक जमा तीन हुए चार, चार हजार एक सौ चौंतीस। आइए कुछ और करते हैं। तो मान लो सात सौ छियानवे गुणा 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 अट्ठावन अट्ठावन। इसे अच्छी तरह मिलाएँ। ठीक है, पहले हम आठ गुणा सात सौ छियानवे करते हैं। ध्यान दें, हमने यहाँ एक अतिरिक्त अंक लिया है। इस तरह आठ गुणा छः है अड़तालीस, चार ऊपर रखें, आठ गुणा नौ है बहत्तर, जमा चार करेंगे तो छिहत्तर। फिर आठ गुणा सात है छप्पन, छप्पन जमा सात है तिरसठ। ठीक है, हम तैयार हैं। इन्हें यहीं छोड़कर पाँच का गुणा करते हैं, जो दहाई के स्थान पर है। असल में ये पचास है, यहाँ गुणा करें। ये पचास है, इसलिए यहाँ शून्य लगाते हैं। पाँच गुणा छः है तीस, यहाँ शून्य रखें, तीन ऊपर ले जाते हैं। पाँच गुणा नौ है पैंतालीस, जमा तीन हुए अड़तालीस। पाँच गुणा सात है पैंतीस, जमा चार हुए उनतालीस। अब हम जोड़ने के लिए तैयार हैं। आठ जमा शून्य है आठ, छः जमा शून्य है छः, तीन जमा आठ है ग्यारह, एक जमा छः है सात, सात जमा नौ हुए सोलह और एक जमा तीन है चार। इस तरह सात सौ छियानवे गुणा अट्ठावन हुए छियालीस हजार एक सौ अड़सठ। ये ठीक लगता है क्योंकि सात सौ छियानवे लगभग आठ सौ है। आप जानते हैं कि ये हजार के नज़दीक है। यदि अट्ठावन को हजार से गुणा करें तो उत्तर आएगा अट्ठावन हजार। लेकिन हम अट्ठावन को हजार से थोड़ी छोटी संख्या से गुणा करते हैं, इसलिए हमें अट्ठावन हजार से थोड़ी छोटी संख्या मिलती है। ये संख्या सही दायरे में है।
अब तीन अंकों की संख्या से गुणा करें। आइए 523 को सात सौ अट्ठानवे से गुणा करते हैं। ये तीन अंकों की बड़ी संख्या है, लेकिन इसमें वही प्रक्रिया होगी। एक बार आप यह विधि समझ लें तो आप कहेंगे, अरे, ये तो कितनी भी बड़ी संख्या पर लागू हो सकती है। इसमें आपको ज़्यादा समय लग सकता है और अनजाने में गलती होने की गुंजाइश होती है, लेकिन इसमें उसी तरह सोचते हैं। इस तरह हम आठ गुणा पाँच सौ तेईस से शुरू करते हैं। आठ गुणा तीन है चौबीस, दो को ऊपर रखें। अब आठ गुणा दो है सोलह सोलह जमा दो हुए अठारह, एक को ऊपर लिखें। आठ गुणा पाँच है चालीस और जमा एक हुए इकतालीस। इस तरह आठ गुणा पाँच सौ तेईस हुए चार हज़ार एक सौ चौरासी। अभी पूरा नहीं हुआ है, अभी हम इसे नब्बे और सात सौ से भी गुणा करेंगे। आइए यहाँ नब्बे का गुणा करें। ये नौ नहीं नब्बे है, इसलिए यहाँ शून्य लगाते हैं और इसे हटा देते हैं। नौ गुणा तीन है सत्ताईस, नौ गुणा दो है अट्ठारह, अठारह जमा दो हुए बीस। इसके बाद नौ गुणा पाँच है पैंतालीस, पैंतालीस जमा दो है सैंतालीस। मुझे देखने दीजिए मैं सही कर रहा हूँ या नहीं। आइए थोड़ा दोहराएँ। नौ गुणा तीन थे सत्ताईस, नौ गुणा दो है अट्ठारह, अट्ठारह जमा दो हुए बीस, अब नौ गुणा पाँच है पैंतालीस जमा दो हुए सैंतालीस। आखिर में हम सात का गुणा करें, जो असल में सात सौ गुणा पाँच सौ तेईस है। जब ये केवल आठ था, हमने यहाँ से गुणा शुरू किया। जब ये नौ था तो हम दहाई के स्थान से गुणा कर रहे थे। हमने यहाँ एक शून्य लगाया। अब हम सैकड़ा के स्थान से गुणा कर रहे हैं, तो हम दो शून्य लगाएँगे, तो ये सात हुआ। सात गुणा तीन है इक्कीस, एक यहाँ रखें, दो ऊपर ले जाएँ, सात गुणा दो है चौदह, चौदह जमा दो हुए सोलह, एक ऊपर रखें, सात गुणा पाँच है पैंतीस, जमा एक हुए छत्तीस। अब हम जोड़ने के लिए तैयार हैं। उम्मीद करता हूँ कि गलती नहीं हुई है। इस तरह चार जमा शून्य जमा शून्य है चार, आठ जमा सात जमा शून्य होते हैं पंद्रह, एक हासिल ले जाते हैं, एक जमा एक जमा एक है तीन, चार जमा सात जमा छः ये सत्रह होगा, ये सत्रह है।
इसके बाद एक जमा चार है पाँच पाँच जमा छः है ग्यारह, एक हासिल ले जाते हैं, एक जमा तीन है चार। इस तरह पाँच सौ तेईस गुणा सात सौ अट्ठानवे हुए चार लाख सत्रह हज़ार तीन सौ चौवन। तसल्ली के लिए जांच सकते हैं और यही सच्चाई है। आइए देखें क्या है। 523 गुणा सात सौ अट्ठानवे, आप यहां पहुंचते हैं चार लाख सत्रह हजार तीन सौ चौवन। ये वीडियो दोबारा रिकॉर्ड नहीं करना है, यही सच्चाई है। बगैर कैलकुलेटर करना खास रहा।